केस नूज में आपका स्वागत हैं आज हमारे साथ हैं आयोध्या यूनिवर्स संस्था के यग्याचार आसा राम शास्त्री जी जो आज हमें ये बता रहे हैं कि तिप्रेश्वरी राज राजेश्वरी महायग जिसका प्रणाव में बहुत अधिक महत हुए हैं इसके क्या लाब है और किस तरीके से एक आम आजमी इसका लाब प्राप कर सकता है अचार जी थौश है इसके बारे में प्रकाश हो जैश्याराम मैं आशाराम सास्त्री यग्याचार आज़्या यूनिवर्स ट्रस्ट से हूँ मैं समस्त भक्तों को बताना चाहता हूँ समस्त सज्जनों को बताना चाहता हूँ कि राज राज इसुरी तिरपुर सुंदरी महायगे करने से क्या क्या फायदे मिलते हैं देखिए तिरपुर सुंदरी की साधना दस महा विद्याओं में होती है जो की एक अपने में साधना है इसको करने से इस कल्यूग में मनुष्ट को हर वस्तु की प्राप्ती होती है इस तिरपुर सुंदरी महायगे सरदिय नवरात्र में शुभारंब किया जा सकता है वेशे किसी भी समय इसका शुभारंब शुभ दिन शुभ महूरत देख कर कर सकते हैं लेकिन नवरात्री में विशेश महत्व है। साथ अक्टूबर से नवरात्री सुरू हो रहा है। इसमें जो है तिरपुर राजिराजिसुरी का बहुत ही बड़ा महत्व है। किसमें राज-राजशरी की आराधना की जाती है, हवन किया जाता है, प्रतदिन हवन, वैदिक मंत्रों के साथ किया जाता है, चतुर वेदों का परायण होता है, पिशब करके और राज-राजशरी का आवाहन करके, जिस भक्त को जो भी कामना हो राज की प्राप्ति, धन की प्राप्ति, अईश्वर की प्राप्ति, धर्मार्थ काम मोक्ष चतुष्टे पुर्शार्थ को देने वाली राज राज सुरी भगवती भक्तों की एक्षाओं को पूर्ण करती हैं इस तरह से इस्यग्य का महतो का वरणन हम करते हैं कि समस्त भक्त लोग आने वाले नवरात्री में शुभारम्ब करें और इसके महतो को जाने देखें नवरात्री में जिन भक्तों के पास मान लेजेए बहुत बाइसा नहीं है पूजा पाट करने का वो भी पूजन पाट कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि बहुत बाइसा हो तभी पूजा किया जा सकता है बवानी शंकरों बंदे स्रध्धा विश्वा सुरूपिणों स्रध्धा और विश्वा सोना चाहिए और वेट करके मा भगवती का मानसोप चारे ही पूजन करना चाहिए मानसोप चारे ही जाप करना चाहिए यम यम चिंतेते कामम तम तम प्राप्नो तिनिश्चितम माराज शुरू कहती है भगवती कि जो जिस भावना से मेरा चिंतन करके पूजन हवन आवाहन करेगा उसकी एक कामना को मैं अवस्ष्य पूर्ण करूंगी जै माता जी जै श्यार ईक सवार मन में और उपता है कि एक तो हम लोग अपने घर में नॉनल एक हवन एक समान हवन कर लेते हैं लेकिन जब बात होती है महाशक्टियों की तो जब इनके हवन की कि हम लोग इनके बारे में सोचते हैं और उनसे हम लोग लाप प्रात करना चाहते हैं तो किस तरीके से हम लोग इस तरह के हवन या इस तरह के जो अनुष्ठान होते हैं किस तरह से किया सकते हैं और उसके लिए हमें क्या प्रयास करने जाएंगा लेकिन यह है जो हवन हम बता बाधा है जितने भी रोग बाधा है कितने भी प्रकार की बाधाएं है समस्त बाधाएं नश्ट हो जाती है लेकिन ये यग्यात्मक रूप से होता है ये किसी विशेस आचार विद्वान आचारी के द्वारा होता है ये अस्थल पर होता है यदि कोई विद्वान हो तो वो स् की जानकारी चाहिए लिकिन यह घ्यात्मक कि अदोर्श और ही कि कम खेशocyरे Qa कि लिए और शपरी चलुलिकित शर्य किसनिन को ध्यातर कर ellाई पया видим threw दूद और चावल और पंचमेवा धी इशम मिस्रित करके और उसका खीर बनाया जाता है उस खीर से हवन किया जाता है इस हवन को करने से समस्त प्रकार के कष्ट का निवारण होता है मानो जीवन सुखमे होता है और कोई भी मन इक्षा की प्राप्ती हो, राज सत्ता की प्राप्ती हो, अईश्वर की प्राप्ती हो, सुख की प्राप्ती हो, समस्त बाद हैं, टलती हैं, समस्त अभ्युदय फल प्राप्त होता है, यही इसका महत्तो है अच्छार जी केस में उससे बात करने के लिए बहा बदाने